कक्षा दसवीं, विषय हिंदी। नमस्कार विद्यार्थियों, आज मैं आपको व्याकरण से बहुत ही महत्वपूर्ण विषय रस पढ़ाने जा रही हूँ। ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले हम यह जानेंगे कि रस किसे कहते हैं। तो बच्चों, काव्य के श्रवण व दर्शन से प्राप्त होने वाला लोकोत्तर आनंद ही रस कहलाता है। यानी कि हमने कोई कविता सुनी, उसको देखा नाटक के रूप में, तो उसको देखने से जो हमें आनंद प्राप्त हुआ वह ही रस कहलाता है। तो रस से तात्पर्य हुआ आनंद प्राप्त करने से है। जब हम किसी कहानी, कविता, उपन्यास, फ़िल्म आदि को देखते, सुनते व पढ़ते हैं और उससे जिस सुख, दुख व आनंद की अनुभूति होती है वही रस कहलाता है। अभिप्राय हुआ कि माने हमने कोई कहानी पढ़ी, हमने कोई कविता सुनी, उपन्यास पढ़ा, हम फ़िल्म देखने गए, तो इनको देखने से, सुनने से हमें जिस भी प्रकार के सुख और दुख और खुशी प्राप्त होगी, आनंद प्राप्त होगा, वही रस कहलाएगा। आचार्य विश्वनाथ के अनुसार वाक्यम रसात्मकम काव्यम, वाक्यम रसात्मकम काव्यम अर्थात रस युक्त वाक्य ही काव्य है। काव्य में रस का होना अनिवार्य है। इससे यह अर्थ है बच्चों कि यह ठीक है कि हमने कहा कि कहानी सुनने पढ़ने से, कविता पढ़ने सुनने से, उपन्यास पढ़ने से, फ़िल्म देखने से जो आनंद प्राप्त होता है वह रस कहलाता है। पर आचार्य विश्वनाथ जी के अनुसार काव्य में विशेष रूप से रस का निर्वाह होता है, अतः सबसे ज़्यादा आनंद की अनुभूति हमें काव्य पढ़ने में ही होती है। भरत मुनि के अनुसार विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी, संयोगाद रस निष्पत्ति। हम यहाँ यह जानेंगे बच्चों कि रस की उत्पत्ति किस किस के संयोग से होती है। विभाव, अनुभाव, संचारी भाव और स्थायी भाव ही रस के कारण होते हैं। तो हम जानेंगे विस्तार पूर्वक बच्चों कि विभाव क्या है, अनुभाव क्या है, संचारी भाव किसे कहते हैं और स्थायी भाव क्या होते हैं।
यह बच्चों रस के अवयव कहलाते हैं। इन रस के अवयव में सर्वप्रथम हम स्थायी भाव समझते हैं कि स्थायी भाव क्या होते हैं। काव्य में नौ भाव मुख्य माने जाते हैं। ये सभी भाव सुप्त यानी सोई हुई अवस्था में हृदय में रहते हैं और अवसर पाकर जाग उठते हैं। ये भाव कभी छिपते नहीं हैं और न ही कभी समाप्त होते हैं, अतः इन्हें स्थायी भाव कहा जाता है। इसका अभिप्राय यह है बच्चों कि ये नौ भाव सदैव हमारे मन में विद्यमान रहते हैं और जैसा अवसर आता है, वातावरण अनुकूल होता है, वही रस, वही भाव हमारे मन में आ जाता है। दूसरा है विभाव। विभाव क्या होता है? विभाव होता है रस की अभिव्यक्ति का कारण विभाव है। रस कैसे निष्पत्ति होगी? तो यह दो प्रकार का होता है, पहला आलंबन और दूसरा उद्दीपन। आलंबन समझते हैं किसे कहा जाता है? जिस पात्र के लिए भाव जागृत होता है वह आलंबन कहलाता है। मानो हम सर्कस देखने के लिए गए और हमने जोकर को देखा, उसे देख करके हमारे मन में यह भाव जागृत हुआ, तो जोकर क्या हुआ यहाँ पे? आलंबन। और जिसके मन में वह जागृत हुआ यानी कि हम, वह आश्रय कहलाता है। तो हम यहाँ पर आश्रय होंगे। और उदाहरण देके स्पष्ट करती हूँ। उदाहरण के लिए शकुंतला को देखकर दुष्यंत के मन में प्रेम का भाव जागृत हुआ, तो यहाँ शकुंतला आलंबन है और दुष्यंत आश्रय है, क्योंकि शकुंतला को देखकर के दुष्यंत के मन में प्रेम की उत्पत्ति हुई, रति का भाव जागृत हुआ। अगला देखते हैं उद्दीपन। यहाँ विभाव के दो भाग हैं बच्चों, एक आलंबन और उद्दीपन। आलंबन हमने समझा किसे कहते हैं, अब देखते हैं उद्दीपन किसे कहते हैं। उद्दीपन किसे कहते हैं बच्चों? स्थायी भावों को उद्दीप्त कर, उद्दीप्त माने जगाने वाला, उन्हें तीव्र करने वाला, रस की अवस्था तक ले जाने वाले भाव उद्दीपन विभाव कहलाते हैं। ये भी दो प्रकार के होते हैं, एक पात्रों की चेष्टाओं के अनुरूप और दूसरे बाह्य वातावरण या प्रकृति के अनुरूप। मान लीजिए प्रेम के भाव में अगर हम देखें तो शकुंतला की चेष्टाएँ दुष्यंत के मन में प्रेम जगाती हैं। बगीचा, फूल, मनोरम वातावरण, ये बाहरी चेष्टाएँ हो गई। ये प्रकृति की सुंदर जो चीज़ें हैं वो उन भावनाओं को और जागृत करने में, तीव्र करने में उद्दीपन का कार्य करती हैं। अगला है अनुभाव। किसी भाव के उत्पन्न होने पर आलंबन के प्रति आश्रय के शरीर में कुछ विशेष चेष्टाएँ होती हैं, उन्हें अनुभाव कहते हैं। जैसे क्रोध से मुख लाल होना, जब गुस्सा आता है तो क्या हो जाता है? लाल हो जाता है मुँह। बोहें तन जाना, बोहों में विकृति का आ जाना, और एकदम गुस्सा आता है तो मारने के लिए हाथ उठाना आदि, ये सभी अनुभाव कहलाते हैं। यानी कि आश्रय के मन में जो भाव जागा उसके साथ साथ इस प्रकार की चेष्टाएं होना, क्रोध आने पर इस प्रकार की चेष्टाएं होना बहुत ही स्वाभाविक है। संचारी भाव क्या होते हैं? जो भाव स्थिर नहीं है, संचारी अर्थात जो स्थिर नहीं है बच्चों, अर्थात आते जाते रहते हैं, उन्हें हम संचारी भाव कहते हैं। इनकी संख्या तैंतीस है। हमारे मन में जो मुख्य भाव हैं उनके साथ साथ ये छोटे छोटे भाव हैं जो आते जाते रहते हैं, इसीलिए इनको संचारी भाव कहा जाता है। अब हम देखते हैं रस की संख्याएं कितनी हैं बच्चों। मुख्य रूप से तो हमारे यहाँ नौ रस हैं और उनके स्थायी भाव भी हैं। पहला देखते हैं श्रृंगार रस। श्रृंगार का स्थायी भाव है प्रेम या रति। हास्य का दूसरा रस और इसका स्थायी भाव है हास। तीसरा है करुण रस और इसका स्थायी भाव है शोक या दुख। चौथा रौद्र रस है और इसका स्थायी भाव है क्रोध। पांचवा वीर रस है, इसका स्थायी भाव उत्साह है। छठा भयानक रस है, जिसका स्थायी भाव भय है। सातवां विभत्स रस है और इसका स्थायी भाव है घृणा। आठवां अद्भुत रस है और इसका स्थायी भाव है विस्मय या आश्चर्य। और नौवां है शांत रस और इसका स्थायी भाव है निर्वेद। इस कक्षा को हम यहीं समाप्त करते हैं। अगली कक्षा में हम इन रसों, इनके स्थायी भाव उदाहरण सहित पढ़ेंगे।